हेलो दोस्तों, ctet exam 2022 से रिलेटेड बहुत से अभ्यर्थियों के मन में क्वेश्चन उठ रहे हैं कि ctet की reviesed answer key कब तक आएगी, ctet result कब जारी किया जाएगा। तो दोस्तों इन सब पर हम लोग डिटेल में बात करेंगे। तो पहले तो हम लोग बात करेंगे reviesed answer key को लेकर के। देखिए दोस्तों, जो आपकी reviesed answer key है वो जल्द ही जारी हो जाएगी, क्योंकि आपने देखा होगा आपका जो लास्ट पेपर था वो 7 फरवरी को लास्ट पेपर था ctet का, और उसके बाद से वन वीक बाद जो है आपका आंसर की देखने को मिल गया। चैलेंज की जो डेट थी वो दोस्तों वो 17 फरवरी थी और आज आपका है 19 फरवरी। इतना मान के चलिए 3 से 4 दिन में आपको reviesed answer key देखने को मिल जाएगी। दोस्तों इसकी कोई फाइनल डेट तो अभी cbsc बोर्ड द्वारा ऑफिशियली दी नहीं गई है, बट मान के चलिए 3-4 दिन में आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। और अगर रिजल्ट की बात करें तो दोस्तों देखिए, रिजल्ट की अगर हम बात करें तो ये जो आपका नोटिफिकेशन आया था ctet दिसंबर 2022 का, उस नोटिफिकेशन में ही मेंशन किया गया था कि जो आपका रिजल्ट होगा वो फरवरी के लास्ट वीक या फिर मार्च के फर्स्ट वीक में जारी कर दिया जाएगा। अब इसमें बहुत सारे लोग जो हैं बोल रहे हैं कि 25 को आ जाएगा रिजल्ट, 28 को आ जाएगा। दोस्तों देखिए, ये कोई ऑफिशियली डेट नहीं दी गई है कि इस डेट पर आएगा। हाँ, बताया गया है कि फरवरी के लास्ट वीक या फिर मार्च के फर्स्ट वीक में आ जाएगा। तो अब फरवरी के लास्ट वीक में किसी भी डेट पर आ सकता है या फिर मार्च के फर्स्ट वीक में किसी भी डेट पर आ सकता है। तो फाइनल हम कोई डेट तो नहीं बता सकते क्योंकि अभी ऑफिशियली ये बताया नहीं गया है कोई डेट, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई। अब दोस्तों नंबर को लेकर के अगर हम बात करें तो बहुत सारे अभ्यर्थी हैं जिनका कमेंट भी आ रहा था कि क्या मैम हम लोग जैसे 95 है, मेरा 95 नंबर है तो क्या मैं क्वालिफाई हूँ, क्या किसी शिक्षक भर्ती में अप्लाई कर पाऊँगी, या फिर मेरे जो 104 105 नंबर है तो क्या हम क्वालिफाई हैं। तो ओबीसी एससी की बात करें तो जिनका 84 85 है तो उनका भी यही क्वेश्चन है, क्या मैम हम लोग आने वाले शिक्षक भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं, हम लोग क्वालिफाई माने जाएंगे। तो दोस्तों ये आपका जो मन में क्वेश्चन उठ रहा है, क्योंकि मैं इस चीज़ को समझ सकती हूँ दोस्तों, जितने भी अभ्यर्थी होते हैं जो फर्स्ट टाइम ctet दिए होंगे, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो समझ में नहीं आती हैं। तो मैं यहाँ पे आप सभी को बता दूँ, पहले तो मैं बात करती हूँ ओबीसी एससी एसटी वालों की। देखिए दोस्तों, आपका जो क्वालिफाई मार्क्स है वो 82 प्लस है, यानी 82 प्लस अगर आपका मार्क्स है तो आप क्वालिफाई हैं, ठीक है। आप किसी भी शिक्षक भर्ती में आप अप्लाई कर सकते हैं, उसके लिए एलिजिबल हैं, ठीक है, 82 प्लस पे। और अगर हम जनरल की बात करें तो जनरल वालों का अगर 90 प्लस है तो वो किसी भी शिक्षक भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। अब आपका नंबर मायने नहीं रखता कि आपका नंबर कितना है, 91, 92 है, 95 है, या फिर मेरा और ज़्यादा रहेगा तो मैं अप्लाई कर पाऊँगा या फिर कर पाऊँगी। यही हाल ओबीसी एससी वालों का है कि मान लीजिए मेरा 85 है या कम है ज़्यादा है तो मैं, तो दोस्तों देखिए ये पूरा श्योर है कि अगर आप 82 प्लस ओबीसी एससी एसटी वाले हैं तो आप लोग क्वालिफाई हैं, किसी भी शिक्षक भर्ती में आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। जनरल वालों की बात करें 90 प्लस आप हैं तो आप क्वालिफाई हैं, कहीं भी किसी भी शिक्षक भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे थोड़ी सी हम लोग बात करेंगे स्टेट को लेकर के, जैसे आपके यहाँ उत्तर प्रदेश की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे अगर कोई स्टूडेंट है जो यूपी टेट सॉरी उत्तर प्रदेश का है और वो ctet दिया हुआ है, तो दोस्तों यहाँ पे अगर सुपर टेट जो वैकेंसी आती है, अगर आप उसमें किसी शिक्षक भर्ती में आप अप्लाई करना चाहते हैं, अगर आप ओबीसी हैं, अगर आपका 82 85 नंबर है तो दोस्तों आप उसके लिए एलिजिबल हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। बट अगर कोई अदर स्टेट का स्टूडेंट है वो 82 यानी ओबीसी से अगर 82 टू से एटी, सॉरी 90 के बीच अगर उसका मार्क्स है तब उसको प्रॉब्लम होगी, वो एलिजिबल नहीं होगा, क्योंकि अदर स्टेट वालों के लिए दोस्तों 90 प्लस होना चाहिए। आप अपने स्टेट में कर सकते हो, किसी भी स्टेट से हो आप, कहीं से भी हो आप, आपके स्टेट में अगर शिक्षक भर्ती आपको देना है, आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप 82 प्लस हैं तो आप कर सकते हैं। अदर स्टेट के लिए दोस्तों आपका 90 प्लस होना चाहिए। ये चीज़ें आपकी क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। अब आपके मन में आई होप कि कोई क्वेश्चन इससे रिलेटेड नहीं उठना चाहिए। आप अपने स्टेट के लिए हर एक कितना भी है, मतलब जो क्वालिफाई नंबर है उसके लिए एलिजिबल हो, अदर स्टेट के लिए आपको प्रॉब्लम हो सकती है। अब ये बात करें कि जैसे बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनका 98 है, 99 है, 97 है, 105 है, इस तरह के नंबर हैं, वो लोग के अंदर डर बना हुआ है। तो दोस्तों आप लोग को बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है, आपके नंबर अच्छे हैं, आप लोग मत डरिए, क्योंकि किसी भी शिक्षक भर्ती में अगर आप ctet की मार्कशीट या सर्टिफिकेट लगा रहे हैं तो आपको बस क्वालिफाई करना होता है, ठीक है। अभी ऐसा कुछ रूल नहीं है कि आपका ज़्यादा नंबर होना चाहिए तब आपके लिए अच्छा होगा, अभी ऐसा कुछ नहीं है, बस आप क्वालिफाई कर लेंगे, आप किसी भी शिक्षक भर्ती में सम्मिलित हो सकते हैं। तो दोस्तों इससे रिलेटेड अब आप, आपके मन में कोई भी डाउट रहा होगा, आई होप कि क्लियर हो गया होगा। और दोस्तों अब बात कर लेते हैं हम लोग कॉमन नंबर की। तो दोस्तों देखिए, अभी तो reviesed answer key में आपको चेंज देखने को मिलेगा कि कौन-कौन से क्वेश्चन पे क्या चेंज होते हैं। अब आप लोग फिर से reviesed answer key में आप लोग मैच करिएगा और चांस है पूरा दोस्तों 1 से 2 नंबर सबको मिलेगा, और जो भी 89 या फिर, अ, 81 के करीब हैं वो लोग क्वालिफाई कर लेंगे, तो आप लोग इसके लिए परेशान मत होइए। तो दोस्तों ये थी इससे रिलेटेड सारी जानकारी। बाकी आप लोग को मन में जो भी अब कन्फ्यूज़न होगा, जो भी डाउट होगा, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं उससे रिलेटेड आपको अपडेट कर दूंगी। Thank you.